एक बार फिर से आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है Pariksha World के इस यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, topic wise जो सामान्यहिंदी की हमने सीरीज शुरू की है उसमें अभी तक हमने देखा है अनेकार्थी शब्दों को और पर्यायवाचीशब्दों को। जितने भी इम्पोर्टेंट आपके अनेकार्थी शब्द बन सकते थे उनको हमने कंप्लीट करवा दिया है। इसके बाद जितने भी आपके इम्पोर्टेंट पर्यायवाचीशब्द बन सकते थे उनको भी हमने कंप्लीट करवा दिया है। अगर आपने हमारा सामान्यहिंदी का ये दोनों वीडियो नहीं देखा है तो उसको जाकर एक बार देख लीजिएगा। आज हम एक और सामान्यहिंदी का टॉपिक यहाँ पे कवर करेंगे पूरे डिटेल में, वाक्यांशों के लिए एक शब्द। <clears throat> इस टॉपिक से जुड़े जितने भी इम्पोर्टेंट आपके वाक्यांश बन सकते हैं और उनको हम यहाँ पे कवर करने वाले हैं। इसके अलावा हम लास्ट में कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज़ को भी कवर करेंगे जिससे आपकी पूरी तैयारी हो जाएगी इस टॉपिक से। यह टॉपिक आपके एग्जाम के लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है, तो इस टॉपिक को बिल्कुल ध्यान से आपको देखना है, लास्ट तक इस वीडियो में बने रहना है। एक भी क्वेश्चन अगर इस टॉपिक से आपसे पूछा जाएगा तो इस वीडियो से बाहर नहीं पूछा जाएगा, तो इस वीडियो को आपको बिल्कुल ध्यान से देखते रहना है। इस वीडियो में सबसे पहले हम बात करेंगे कुछ इंपॉर्टेंट वाक्यांशों के लिए एक शब्दों की, और इसके बाद हम लास्ट में इससे जुड़े इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो पहला है आपके सामने, जिसके पाणी यानी कि हाथ में चक्र हो उसे हम क्या कहते हैं? चक्रपाणि यानी कि विष्णु, विष्णु कहते हैं। इसके बाद जिसके पाड़ी यानी जिसके पाड़ी में वज्र है उसको हम बोलते हैं वज्र प्राणी, वज्र पाणी यानी कि इंद्र कहते हैं। और जिसके पाड़ी में वीणा हो यानी कि इनको हम बोलते हैं वीणा पाणी यानी कि सरस्वती, आपका राइट आंसर हो जाएगा। जिसके पास चार भुजाएं यानी कि जिसके चार भुजाएं हैं उनको हम क्या बोलते हैं? चतुर्भुज बोलते हैं। जिसके दस आनन है उसको हम बोलते हैं दशानन, इंपॉर्टेंट है। दशानन यहाँ पे मतलब बात हो रही है आपकी रावण की। किसकी बात हो रही है यहाँ पे? तो यहाँ पे आपकी रावण की बात हो रही है। जिसके आने की तिथि मालूम ना हो इसको हम बोलते हैं अतिथि। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, जिसके आने की तिथि मालूम ना हो उसको हम बोलते हैं अतिथि। जिसके शिखर पर चंद्र हो उसको हम बोलते हैं चंद्रशेखर, इंपॉर्टेंट है। जिसके शिखर पर चंद्र हो उसको हम चंद्रशेखर कहते हैं, यानी कि शिव जी की यहाँ पर बात हो रही है। जिसके समान कोई द्वितीय नहीं है उसको बोलते हैं अद्वितीय, इंपॉर्टेंट है। जिसके पार देखा जा सके यानी कि जिसके आर पार हम देख सकते हैं उसको हम बोलते हैं पारदर्शक, इंपॉर्टेंट है। जिसके पार देखा ना जा सके, यहाँ पे पार होगा, पास की जगह पार होगा, तो जिसके आर पार देखा ना जा सके उसको हम बोलते हैं अपारदर्शक। तो इसे आप याद कर लीजिएगा, जिसके पार देखा न जा सके उसको हम बोलते हैं अपारदर्शक। जिसके ममता में हृदय नहीं है उसको हम क्या बोलते हैं? तो जिसके जिसके हृदय में ममता नहीं है उसको हम क्या बोलते हैं? तो आप याद कर लीजिएगा, निर्मम बोलते हैं। ये थोड़ा सा उल्टा लिखा दिया गया है। तो जिसके हृदय में ममता नहीं होती उसको हम बोलते हैं निर्मम, आप याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। और जिसके हृदय में दया नहीं होती उसको हम बोलते हैं निर्दय। तो दोनों आपको याद रखना है। अगर पूछे जिसके हृदय में ममता नहीं होती उसको हम क्या बोलते हैं, तो जिसके हृदय में ममता नहीं होती उसको हम बोलते हैं निर्मम, और जिसके हृदय में दया नहीं होती उसको हम बोलते हैं निर्दय। तो दोनों आपको याद रखना इंपॉर्टेंट है। जानने की इच्छा के लिए एक शब्द क्या प्रयोग में लाया जाता है? तो जानने की इच्छा के लिए हम जिज्ञासा का प्रयोग करते हैं। जिसकी ग्रीवा सुंदर हो उसको हम बोलते हैं सुग्रीव, आप याद कर लीजिएगा, जिसकी ग्रीवा सुंदर उसको हम बोलते हैं सुग्रीव। जो भू को धारण करता है उसको हम बोलते हैं भूधर, इंपॉर्टेंट है। जो भू को धारण करता है उसके लिए एक शब्द हो जाएगा आपका भूधर। जिसके दो पद और जिसके जो हैं यहाँ पे दो पद हैं, यानी कि जिसके दो पैर हैं, पद का मतलब पैर है, उसको हम क्या बोलते हैं? इसका हो जाएगा आपका क्या? तो द्विपद हो जाएगा, इंपॉर्टेंट है। जिसके दो पद हैं उसको हम बोलते हैं द्विपद, द्विपद आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद जो सर्वशक्ति संपन्न है उसको हम क्या बोलते हैं? तो जो सर्वशक्ति संपन्न है उसको हम बोलते हैं सर्वशक्तिमान, आप याद कर लीजिएगा। जो आपका सर्वशक्ति संपन्न होता है उसके लिए एक शब्द आपका हो जाएगा सर्वशक्तिमान। जिसके चार पद हैं उसको हम क्या बोलते हैं? तो जिसके चार पद हैं उसको हम बोलते हैं चतुष्पद। क्या बोलते हैं? चतुष्पद। जिसका कोई नाथ ना हो उसको हम क्या बोलते हैं? तो जिसका कोई नाथ ना हो उसको हम बोलते हैं अनाथ। काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, आप याद कर लीजिएगा। जिसका कोई नाथ ना हो उसको हम बोलते हैं अनाथ। और जिसका जन्म पहले हुआ हो, यानी कि जिसका जन्म अग्र यानी कि पहले हुआ, उसके लिए एक शब्द आपका हो जाएगा अग्रज। जिसका जन्म पीछे हुआ उसको बोलते हैं अनुज। अंडे से जन्म लेने वाले को हम बोलते हैं अंडज, आप याद कर लीजिएगा, अंडे से जन्म लेने वाले को हम क्या बोलते हैं? अंडज बोलते हैं। जल में जन्मने वाले के लिए हम क्या एक शब्द का प्रयोग करते हैं? जलज, यानी कि जल में जन्मने वाला को कहा जाता है जलज। जिसका पति जीवित हो उसको हम बोलते हैं सधवा, यानी कि जिस स्त्री का पति जीवित है, जिस स्त्री का पति उसके साथ रहता है उसको हम बोलते हैं सधवा। जिसका पति मर गया हो उसके लिए एक शब्द आपका हो जाएगा विधवा। जिसका कोई शत्रु ना हो, जिसका कोई शत्रु नहीं जन्मा है उसको हम बोलते हैं अजात शत्रु, यानी कि जिसका कोई शत्रु नहीं जन्मा है उसके लिए एक शब्द आपका हो जाएगा अजात शत्रु। तो इसके बारे में आप याद देखिएगा, काफ़ी ज़्यादा महत्वपूर्ण है। इसके बाद जिसे ईश्वर या वेद में विश्वास नहीं है उसको हम बोलते हैं आस्तिक, यानी कि जो ईश्वर में विश्वास नहीं करता है उसको हम बोलते हैं आस्तिक। और जिसे ईश्वर में विश्वास होता है, और सॉरी नास्तिक होगा ना यहाँ पे, जो ईश्वर में विश्वास नहीं करता उसको हम बोलते हैं नास्तिक, और जो ईश्वर में विश्वास करता है उसको हम बोलते हैं आस्तिक। तो दोनों आपको याद रखना है। जो ईश्वर में या वेद में विश्वास नहीं करता उसको हम बोलते हैं नास्तिक, और जिसे ईश्वर या वेद में विश्वास होता है उसको हम बोलते हैं आस्तिक। दो बार जन्म लेने वाला के लिए एक शब्द आपका हो जाएगा द्विज हो जाएगा, आप याद कर लीजिएगा। दो बार जन्म लेने वाला को कहा जाता है द्विज। जिसका कोई शत्रु नहीं जन्मा है उसको हम बोलते हैं अजात शत्रु, इंपॉर्टेंट है। जिसका कारण पृथ्वी है या जो पृथ्वी से संबंध है उसको हम बोलते हैं पार्थिव, आप याद कर लीजिएगा। जिसका कारण पृथ्वी है या जो पृथ्वी से संबद्ध है उसको हम बोलते हैं पार्थिव। जिसका निवारण नहीं किया जा सके उसको हम क्या बोलते हैं? तो जिसका निवारण नहीं किया जा सके उसको हम बोलते हैं अनिवार्य। साहित्य रचना या साहित्य सेवा से संबद्ध को हम क्या बोलते हैं? साहित्यिक बोलते हैं, आप याद कर लीजिएगा। साहित्य साहित्य रचना या साहित्य सेवा से संबद्ध को हम बोलते हैं साहित्यिक। जिसकी उपमा न हो उसको हम बोलते हैं अनुपम, याद कर लीजिएगा। जिसकी उपमा न हो उसके लिए एक शब्द आपका हो जाएगा अनुपम। अनुचित बात के लिए जो आग्रह करता है उसको हम बोलते हैं दुराग्रह, यानी कि अनुचित बात के लिए आग्रह के लिए एक शब्द आपका हो जाएगा दुराग्रह। जो कहा न जा सके उसके लिए एक शब्द हो जाएगा अकथनीय, इंपॉर्टेंट है। जो कहा न जा सके उसके लिए एक शब्द आपका हो जाएगा अकथनीय। जिसकी चिंता नहीं हो सकती उसको हम उसके लिए एक शब्द का इस्तेमाल करते हैं अचिंतनीय, आप याद कर लीजिएगा। जिसकी चिंता नहीं हो सकती उसके लिए एक शब्द आपका हो जाएगा अचिंतनीय। जो सब कुछ जानता है उसके लिए एक शब्द आपका हो जाएगा सर्वज्ञ, इंपॉर्टेंट है। जो सब कुछ जानता है उसके लिए एक शब्द का प्रयोग हो जाएगा सर्वज्ञ। जो कम जानता है उसके लिए हो जाएगा अल्पज्ञ, यानी कि जो सब कुछ जानता है उसके लिए एक शब्द आपका हो जाएगा सर्वज्ञ, और जो कम जानता है उसके लिए एक शब्द आपका हो जाएगा अल्पज्ञ। जो बहुत जानता है उसके लिए हो जाता है आपका बहुज्ञ। तो तीनों आपको याद रखना है। इसके बाद <clears throat> प्रवास करने वाला, यानी कि जो विदेश में प्रवास करता है उसको हम बोलते हैं प्रवासी, यानी कि अपने देश को छोड़कर जो दूसरे देश में प्रवास कर लेता है उसको हम बोलते हैं प्रवासी। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। जो अत्यंत, आप याद कर लीजिएगा, जो अत्यंत कष्ट से निवारित किया जा सके उसके लिए हम एक शब्द का क्या प्रयोग करते हैं? दुर्निवार। जो अत्यंत कष्ट से निवारित किया जा सके उसके लिए एक शब्द हो जाएगा दुर्निवार। जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके उसके लिए एक शब्द हो जाएगा असूर्य पास्या, आप याद कर लीजिएगा। जो स्त्री सूर्य भी ना देख सके उसके लिए एक शब्द का प्रयोग होता है असूर्य पस्या, आप याद कर लीजिएगा। जो बात जो वर्णन के अतीत है, यानी कि जो बात वर्णन के बाहर है उसके लिए एक शब्द हो जाएगा वर्णा, वर्णनातीत, इंपॉर्टेंट है।
यानी कि जो वर्णन के बाहर है उसको हम बोलते हैं वर्णनातीत। जो क्षमा पाने लायक उसको हम बोलते हैं क्षम्य, यानी कि जिसको क्षमा किया जा सकता है उसके लिए एक शब्द का प्रयोग हो जाएगा क्षम्य। जो कर्तव्य से च्युत हो गया उसके लिए हम बोलते हैं कर्तव्य च्युत, आप याद कर लीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। जो युद्ध में स्थिर रहता है उसके लिए एक शब्द आपका हो जाएगा युधिष्ठिर, इंपॉर्टेंट है। जो युद्ध में स्थिर रहता है उसके लिए एक शब्द आपका क्या हो जाएगा, युधिष्ठिर। इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद अगला है, जो स्त्री के वशीभूत या उसके स्वभाव का है उसको हम बोलते हैं स्त्रैण। इस प्रकार से लिखा है आप स्त्रैण, तो इसको हम क्या बोलते हैं, कहाँ गया, हम्म, इस प्रकार से आपका लिखा है स्त्रैण। तो जो स्त्री के वशीभूत या उसके स्वभाव का है उसको हम क्या बोलते हैं, उसके लिए एक शब्द हो जाएगा स्त्रैण। इसके बारे में आपको याद रखना है। अवश्य होने वाला के लिए एक शब्द को एक शब्द हो जाएगा आपका अवश्यंभावी, आप याद कर लीजिएगा। इंद्रियों को जीतने वाला, इसके लिए एक शब्द आपका हो जाएगा जितेंद्रिय हो जाएगा। जो बहुत बोलता है इसके लिए आपका एक शब्द हो जाएगा वाचाल, यानी कि जो बहुत बोलता है उसके लिए एक शब्द का प्रयोग होता है वाचाल। गिरा हुआ के लिए आपका हो जाएगा पतित। जो किसी की ओर से है उसके लिए हम एक शब्द का प्रयोग करते हैं प्रतिनिधि। जो सब में व्याप्त है उसके लिए आपका हो जाएगा सर्वव्यापी। आप याद कर लीजिएगा, जो सब में व्याप्त होता है उसके लिए एक शब्द का प्रयोग हम करते हैं सर्वव्यापी। इसके बाद अगला है, शक्ति का उपासक या शक्ति से संबंध को के लिए एक शब्द हो जाएगा शाक्त हो जाएगा। शक्ति का उपासक या शक्ति से संबंध के लिए एक शब्द का प्रयोग करते हैं हम शाक्त। शिव का उपासक या शिव से संबंध के लिए एक शब्द हो जाएगा शैव हो जाएगा, यानी कि जो शिव की उपासना करता है उसको हम बोलते हैं शैव। नहीं मरने वाला उसके लिए हम अमर का प्रयोग करते हैं। जो किए गए उपकार को नहीं मानता उसके लिए कृतघ्न का प्रयोग करते हैं, और जो किए गए उपकार को मानता उसके लिए हम कृतज्ञ का प्रयोग करते हैं। स्वेद से उत्पन्न होने वाले के लिए स्वेदज का प्रयोग होता है शब्द का। इसके अलावा जो बीत गया हो उसके लिए हम अतीत शब्द का प्रयोग करते हैं, यानी कि जो बात बीत गई है, जो समय बीत गया है उसके लिए हम अतीत का प्रयोग करते हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद जो नया आया हुआ हो उसके लिए नवांगतुक का प्रयोग किया जाता है। जो नया आया हुआ हो उसके लिए हम नवांगतुक का प्रयोग करते हैं। जो आगे की बात सोचता हो उसके लिए हम अग्रसोची का प्रयोग करते हैं। आँखों से परे के लिए परोक्ष का प्रयोग होता है, याद कर लीजिएगा। जो आँखों से परे हो इसके लिए एक शब्द का प्रयोग क्या किया जाता है, तो हो जाएगा आपका परोक्ष। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। आँखों के सामने के लिए आपका प्रत्यक्ष हो जाता है। परलोक का, जो परलोक का, इसके लिए एक शब्द का क्या प्रयोग होता है, पारलौकिक हो जाएगा। और लोक का, यानी कि जो इस लोक का हो उसके लिए हम इह लोक का प्रयोग करते हैं, और जो इस लोक का न हो यानी कि जो परलोक का हो उसके लिए हम पारलौकिक का प्रयोग करते हैं। तो दोनों आपको याद रखना है। इसके बाद अपने कहाँ गया, अपने परिवार के साथ के लिए हम प्रयोग करते हैं सपरिवार का, आप याद कर लीजिएगा, जो अपने परिवार के साथ रहता हो उसके लिए हम सपरिवार का प्रयोग करते हैं। इसके बाद जो स्त्री कविता रचती है उसके लिए हम कवि, कवयित्री का प्रयोग करते हैं। जो पुरुष कविता रचता है उसके लिए हम कवि का प्रयोग करते हैं। जो स्त्री अभिनय करती है उसको हम अभिनेत्री कहते हैं। जो पुरुष अभिनय करता है उसको हम अभिनेता कहते हैं। और जो दूसरों से ईर्ष्या करता है उसके लिए हम ईर्ष्यालु का प्रयोग करते हैं। इसके बाद अगला है आपका, जो शत्रु की हत्या करता है उसके लिए हम शत्रुघ्न का प्रयोग करते हैं। जो मांस आहार करता है यानी कि जो मांस खाता है उसके लिए मांसाहारी का प्रयोग करते हैं। जो केवल शाक यानी कि जो मांस नहीं खाता हो, जो केवल शाक का प्रयोग, जो शाकाहार करता है उसके लिए हम शाकाहारी का प्रयोग करते हैं। जो फलाहार करता है उसके लिए हम फलाहारी का प्रयोग करते हैं। जो पिता की हत्या कर चुका उसके लिए हम पितृहंता शब्द का प्रयोग करते हैं। आप याद कर लीजिएगा, जो पिता की हत्या कर चुका है उसके लिए हम पितृहंता शब्द का प्रयोग करते हैं। जो माता की हत्या कर चुका उसके लिए हम मातृहंता शब्द का प्रयोग करते हैं। जो अपनी हत्या करता है उसके लिए हम आत्मघाती शब्द का प्रयोग करते हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद अगला है आपके सामने, निशा में विचरण करने वाले यानी कि निशा यानी कि रात में जो विचरण करता है उसके लिए हम निशाचर का प्रयोग करते हैं। जो नभ आकाश में चलता है उसके लिए हम नभचर या खेचर शब्द का प्रयोग करते हैं। ये दोनों आपका हो जाएगा, या तो आप नभचर कर लीजिए या तो आप खेचर कर लीजिए। इन दोनों का जो प्रयोग होता है किसके लिए किया जाता है, जो आपका नभ या आकाश में चलता है। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। हत्या करने वाले को हम हत्यारा कहते हैं। जो द्वार का पालन यानी कि जो, जो द्वार का रक्षा करता है उसके लिए हम द्वारपाल का प्रयोग करते हैं। आप याद कर लीजिएगा, जो द्वार का पालन यानी कि जो द्वार का रक्षा करता है उसके लिए हम द्वारपाल का प्रयोग करते हैं। जो शास्त्र जानता है उसके लिए शास्त्रज्ञ का प्रयोग किया जाता है। और जो बिना वेतन के काम करता है उसको हम अवैतनिक कहते हैं, यानी कि बिना वेतन का के लिए एक शब्द हो जाएगा आपका अवैतनिक। आप याद कर लीजिएगा, बिना वेतन का, इसको हम एक शब्द में कह सकते हैं अवैतनिक, इंपॉर्टेंट है। बिना अंकुश का के लिए हो जाएगा निरंकुश हो जाएगा। जो व्याकरण जानता है उसके लिए हम वैयाकरण का प्रयोग करते हैं। जो व्याकरण जानता है उसके लिए हम वैयाकरण शब्द का प्रयोग करते हैं। बिक्री करने वाले के लिए जो है विक्रेता शब्द का प्रयोग होता है। हृदय का विदारण करने वाला जो दृश्य होता है उसके लिए हम हृदय विदारक का प्रयोग करते हैं। झूठ बोलने वाला के लिए एक शब्द आपका हो जाएगा झूठा हो जाएगा। धन देने वाले के लिए धनद या कुबेर का प्रयोग किया जाता है, इंपॉर्टेंट है। इसके बाद अगला क्या है, किसी विषय को विशेष रूप से जानने वाले के लिए जो है एक शब्द का क्या प्रयोग होता है, विशेषज्ञ, यानी कि जो व्यक्ति किसी विशेष विषय में मतलब कि जो व्यक्ति किसी विषय को विशेष रूप से जानता है उसके लिए हम विशेषज्ञ का प्रयोग करते हैं। आकाश या गगन को चूमने वाला के लिए आपका हो जाएगा आकाश चुंबी या गगन चुंबी। आलोचना करने वाला के लिए आपको आपका हो जाएगा आलोचक हो जाएगा। जो विधि या कानून के विरुद्ध है उसके लिए आपका एक शब्द हो जाएगा अवैध या गैर कानूनी हो जाएगा। वह स्थान जहाँ मुर्दे जलाए जाते हैं उसके लिए हम शमशान का प्रयोग करते हैं। वह पुरुष जिसकी पत्नी साथ हो उसके लिए हम सपत्निक शब्द का प्रयोग करते हैं। वह पुरुष जिसकी पत्नी साथ हो उसके लिए हम सपत्निक शब्द का प्रयोग करते हैं। इसके बाद वह स्त्री जिसे पति छोड़ दे उसके लिए हम परित्यक्ता शब्द का प्रयोग करते हैं। यानी कि वह स्त्री जिसका पति छोड़ दे उसके लिए हम परित्यक्ता शब्द का प्रयोग करते हैं। जो लोक में संभव न हो उसके लिए अलौकिक का प्रयोग होता है। जो लोक में संभव न हो उसके लिए हम अलौकिक शब्द का <clears throat> प्रयोग करते हैं। जो देखा नहीं जा सके उसके लिए अदृश्य या अलक्ष्य का प्रयोग किया जाता है। जो वचन से परे हो उसके लिए किसका प्रयोग हम करते हैं? तो वचनातीत का हम प्रयोग करते हैं जो वचन से परे हो। जो कहा गया उसके लिए हम कथित शब्द का प्रयोग करते हैं। इसके बाद भविष्य में होने वाले के लिए भावी शब्द का प्रयोग किया जाता है। इसके बाद जो सरों में जन्मता उसके लिए हम सर, सरसिज <clears throat> शब्द का प्रयोग करते हैं। जो सरों में जन्मता है उसके लिए हम सरसिज शब्द का प्रयोग करते हैं। यहाँ पे सरसिज, सीज में आपका छोटा ही रहेगा इस प्रकार से, सीज इस प्रकार से रहेगा। तो सरसिज का प्रयोग किया था किसके लिए? तो जो सरों में जन्मता है। अतिशय या अति यानी कि बढ़ा चढ़ा कर कहना, किसी चीज को बढ़ा चढ़ा कर कहने के लिए एक शब्द आपका हो जाता है अतिशयोक्ति या अत्युक्ति, इन दोनों का हम प्रयोग कर सकते हैं। जो नहीं हो सकता उसके लिए असंभव का प्रयोग होता है। मिष्ट या मधुर भाषण देने वाले के लिए हम मिष्ट भाषी या मधुर भाषी का प्रयोग करते हैं। जो मुकदमा लड़ता है उसके लिए हम मुकदमेबाज का प्रयोग करते हैं। याद कर लीजिएगा, जो मुकदमा लड़ता है उसके लिए हम मुकदमेबाज बाज का प्रयोग करते हैं। जो मांस नहीं खाता उसके लिए हम निरामिष का प्रयोग करते हैं। याद कर लीजिएगा, जो मांस नहीं खाता है उसके लिए हम निरामिष का प्रयोग करते हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। इसके बाद अगला है, अब हम इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को कवर करेंगे। जितने भी इंपॉर्टेंट आपके बन सकते थे और वाक्यांशों के लिए एक शब्द, उनको हमने अभी कंप्लीट कर लिया है, देख लिया है। अब हम किसको कवर करेंगे? तो अब हम कवर करने जा रहे हैं, अब हम कुछ इंपॉर्टेंट एमसीक्यूज को इस टॉपिक से कवर करेंगे। तो चलिए वीडियो को आगे बढ़ाते हैं। तो पहला प्रश्न आपके सामने है, कंजूसी से धन व्यय करने वाला के लिए एक शब्द का क्या प्रयोग किया जाता है? आपसे पूछा जा रहा है कि जो व्यक्ति कंजूसी से धन व्यय करता है उसके लिए एक शब्द का क्या प्रयोग हम करेंगे। फटाक से इसका जवाब देने की आप कोशिश कीजिए।
जो कंजूसी से धन व्यय करने वाले के लिए एक शब्द का क्या प्रयोग किया जाएगा? तो राइट आंसर आपका क्या हो जाएगा? अल्पव्ययी। आप याद कर लीजिएगा, कंजूसी से धन व्यय करने वाले के लिए, सॉरी यहाँ पे कृपण हो जाएगा, सॉरी यहाँ पे कृपण हो जाएगा, कृपण आपका राइट आंसर हो जाएगा। जो कंजूसी से धन व्यय करता है उसके लिए हम कृपण का प्रयोग करते हैं। तो ऑप्शन आपका जो सी यहाँ पे है बिल्कुल सही हो जाएगा, कृपण। किसी की सहायता करने वाला के लिए एक शब्द का क्या प्रयोग किया जाता है? तो किसी की सहायता करने वाला के लिए एक शब्द का आपका प्रयोग हो जाएगा सहायक, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। किसी की सहायता करने वाले के लिए एक शब्द आपका हो जाएगा सहायक। अगला प्रश्न आपके स्क्रीन पर है, पीढ़ी दर पीढ़ी चला आने वाला, इसके लिए एक समुचित शब्द क्या होगा आपसे पूछा जा रहा है। पीढ़ी दर पीढ़ी चला आने वाला, तो इसके लिए एक शब्द हो जाएगा अन्वयागत, यानी कि ऑप्शन आपका जो डी यहाँ पे दिया गया है बिल्कुल सही हो जाएगा। पीढ़ी दर पीढ़ी चलने वाला के लिए एक शब्द का प्रयोग हो सकता है अन्वयागत। जिसके पास घर ना हो, इसके लिए एक शब्द का प्रयोग करिए आप। <clears throat> तो जिसके पास घर ना हो इसके लिए एक शब्द आपका हो जाएगा अनिकेत, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। जिसके पास घर न हो उसके लिए एक शब्द का हम प्रयोग करते हैं अनिकेत, इसके बारे में आप याद रखिएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, जिस स्त्री के पुत्र और पति ना हो इस वाक्य के लिए एक शब्द का आपको प्रयोग करना है। तो जिस स्त्री के पुत्र और पति ना हो इस वाक्य के लिए एक शब्द आपका क्या हो जाएगा? अवीरा। क्या हो जाएगा? अवीरा, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही है। जिस स्त्री के पुत्र और पति न हो उनके लिए हम प्रयोग करते हैं अवीरा शब्द का। जो प्रमाण से सिद्ध न हो सके इसके लिए एक शब्द का क्या प्रयोग होगा? तो जो प्रमाण से सिद्ध न हो सके इसके लिए एक शब्द आपका हो जाएगा अप्रमेय। क्या हो जाएगा? अप्रमेय, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, अप्रमेय। अगला प्रश्न आपकी स्क्रीन पर है, आदि से अंत तक के लिए एक शब्द क्या होगा? तो आदि से अंत तक के लिए एक शब्द का आपको प्रयोग करना है, फटाक से इसका प्रयोग करिए आप। तो आदि से अंत तक के लिए आपका एक शब्द हो जाएगा आद्योपांत, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। आदि से अंत तक के लिए एक शब्द आपका क्या हो जाएगा? आद्योपांत। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, बहुत ही ज़्यादा यह महत्वपूर्ण प्रश्न आपके एग्जाम के लिए है। जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो, वाक्यांश के लिए एक शब्द का आपको चयन करना है। जिसने इंद्रियों को जीत लिया हो, तो इसके लिए एक शब्द आपका हो जाएगा जितेंद्रिय, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी यहाँ पे दिया गया है बिल्कुल सही हो जाएगा। इंद्रियों को जीत लिया हो, इसके लिए एक शब्द का प्रयोग आपका हो जाएगा जितेंद्रिय। तो ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अगला प्रश्न आपके सामने है, अच्छे कुल में जन्म लेने वाला के लिए दिए गए शब्दों में से कौन सा शब्द सही है?
तो जो अच्छे कुल में जन्म लेता है उसके लिए एक शब्द का प्रयोग हम करते हैं कुलीन, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अच्छे कुल में जन्म लेने वाले को हम बोलते हैं कुलीन। जो धरती फोड़ कर जन्मता हो उसके लिए एक शब्द का प्रयोग आपको करना है, जो धरती फोड़ कर जन्मता हो। तो जो धरती फोड़ कर जन्मता हो वाक्य के लिए कौन सा शब्द उपयुक्त है? तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा उदभीज, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, उदभीज आपका राइट आंसर हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, जिसके हृदय में ममता नहीं है के लिए उपयुक्त शब्द क्या होगा? जिसके हृदय में ममता नहीं है, तो जिसके हृदय में ममता नहीं होती है, मैंने आपको इसके बारे में बताया था, तो उसके लिए हम एक शब्द का प्रयोग करते हैं, क्या हो जाएगा? निर्मम। क्या हो जाएगा? निर्मम, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। जिसके हृदय में ममता नहीं होती उसके लिए हम निर्मम शब्द का प्रयोग करते हैं। चलिए कमेंट बॉक्स में बताइए कि जिसके हृदय में दया नहीं होती उसको हम क्या कहते हैं। रात में विचरण करने वाला प्राणी को हम क्या कहते हैं? तो रात में विचरण करने वाले प्राणी को हम कहते हैं निशाचर, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, निशाचर। ऑप्शन डी आपका यहाँ पे हंड्रेड परसेंट सही है। अगला प्रश्न आपके सामने है, जंगल में लगने वाली आग को क्या कहा जाता है? तो जंगल में लगने वाली आग को हम कहते हैं दावानल। क्या कहते हैं? तो जंगल में लगने वाली जो आग होती है उसको हम बोलते हैं दावानल, यानी कि ऑप्शन आपका जो बी यहाँ पे है बिल्कुल सही हो जाएगा। गोद लिया हुआ पुत्र के लिए उपयुक्त शब्द का आपको चयन करना है, क्या प्रयोग में किया जाएगा? तो गोद लिया हुआ पुत्र, इसके लिए एक शब्द का प्रयोग होता है दत्तक पुत्र, यानी कि जो पुत्र गोद लिया है तो उसको हम दत्तक पुत्र कहते हैं, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, दत्तक। अगला प्रश्न आपके सामने है, बिना पलक झपकाए वाक्यांश के लिए एक शब्द का आपको प्रयोग करना है। बिना पलक झपकाए वाक्यांश के लिए एक शब्द का प्रयाग क्या प्रयोग होगा, इंपॉर्टेंट है। तो बिना पलक झपकाए के लिए एक शब्द आपका हो जाएगा निर्निमेष, निर्निमेष, यानी कि ऑप्शन आपका यहाँ पे जो दिया गया है सी वाला है बिल्कुल सही हो जाएगा, निर्निमेष, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। भूमि के अंदर की जानकारी रखने वाले को हम क्या कहते हैं? जो, जो व्यक्ति पृथ्वी के अंदर यानी कि भूमि के अंदर की जानकारी रखता है उसके लिए एक शब्द का आपको प्रयोग करना है। तो भूमि के अंदर की जानकारी रखने वाले के लिए जो है एक शब्द का प्रयोग आपका हो जाएगा भूगर्भवेत्ता। क्या हो जाएगा? भूगर्भवेत्ता, यानी कि ऑप्शन आपका ए यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला प्रश्न आपके सामने है, मोक्ष की कामना करने वाला वाक्यांश के लिए एक शब्द क्या होगा?
तो मोक्ष की कामना करने वाला वाक्यांश के लिए आपका एक शब्द हो जाएगा मुमुक्षु। क्या हो जाएगा? मुमुक्षु, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। जो सब कुछ जानता हो उसके लिए एक शब्द का आपको प्रयोग करना है। तो जो सब कुछ जानता हो उसके लिए जो है एक शब्द आपका क्या हो जाएगा भैया? हो जाएगा आपका सर्वज्ञ, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। जो सब कुछ जानता हो उसके लिए हम सर्वज्ञ शब्द का प्रयोग करते हैं। वहीं यहाँ पे जो बहुत जानता हो उसके लिए क्या शब्द का प्रयोग होता है? तो जो बहुत जानता है उसके लिए हम बहु-, बहुज्ञ शब्द का प्रयोग करते हैं, लेकिन जो सब कुछ जानता है उसके लिए हम सर्वज्ञ शब्द का प्रयोग करते हैं। तो इसके बारे में आपको याद रखना है। अगला प्रश्न आपके सामने है, सौ वर्षों का समूह वाक्य के लिए सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो सौ वर्षों का समूह वाक्य के लिए एक शब्द आपका क्या हो जाएगा? तो इसके लिए हम प्रयोग करते हैं शताब्दी का, यानी कि ऑप्शन आपका जो ए है यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, शताब्दी। जिसे बुढ़ापा न आए वाक्यांश के लिए एक शब्द का प्रयोग आपको करना है। तो जिसे बुढ़ापा न आए वाक्यांश के लिए एक शब्द आपका क्या हो जाएगा? अजर। क्या हो जाएगा? अजर, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, अजर। अगला प्रश्न आपके सामने है, जिसका शत्रु जन्मा ही न हो उसके लिए एक शब्द का आपको प्रयोग करना है। तो जिसका शत्रु नहीं जन्मा हो उसके लिए जो है एक शब्द का क्या प्रयोग होगा? अजात शत्रु। तो आप इसे याद कर लीजिएगा, जिसका शत्रु जन्मा ही ना हो उसके लिए एक शब्द का प्रयोग हम करते हैं अजात शत्रु, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही है। अपराध बोध से होने वाली ग्लानि वाक्यांश के लिए एक शब्द का आपको प्रयोग करना है। तो अपराध बोध से होने वाली ग्लानि वाक्यांश के लिए एक शब्द आपका हो जाएगा आत्मग्लानि, यानी कि ऑप्शन आपका सी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, आत्मग्लानि। तो इसके बारे में आपको याद रखना है, आत्मग्लानि आपका राइट आंसर हो जाएगा। इसके बाद अगला प्रश्न है, जिसकी भुजाएँ घुटनों तक लंबी हों उसे हम क्या कहते हैं? तो जिसकी भुजाएँ घुटनों तक लंबी हों उसे हम कहते हैं अजानुबाहु। क्या कहते हैं? आजानुबाहु, आजानुबाहु, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। इसके बारे में आपको याद रखना है। जो शीघ्र प्रसन्न हो जाए उसे हम क्या कहते हैं? तो जो शीघ्र प्रसन्न हो जाए उसको हम बोलते हैं आशुतोष, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा। जो शीघ्र प्रसन्न हो जाए उसको हम बोलते हैं आशुतोष, यानी कि ऑप्शन आपका डी यहाँ पे बिल्कुल सही है। आज का लास्ट प्रश्न आपके सामने है, ऐसा कवि जो तत्काल रचना करता हो उसके लिए हम एक शब्द का क्या प्रयोग कर सकते हैं?
तो ऐसा कवि जो तत्काल रचना करता उसको हम बोलते हैं आंसू कवि। क्या बोलते हैं उसको? हम आंसू कवि के नाम से जानते हैं, यानी कि ऑप्शन आपका बी यहाँ पे बिल्कुल सही हो जाएगा, आप इसे याद कर लीजिएगा। तो दोस्तों इस तरह से आज का जो टॉपिक था वाक्यांशों के लिए एक शब्द, उसको हमने कंप्लीट कर लिया है। I hope ये वीडियो आपको पसंद आएगा, आपकी आने वाली परीक्षा के लिए महत्वपूर्ण होगा। तो आज के लिए बस इतना ही। Thank you, thanks for watching, thank you.